जय भीम साथियों, आज बड़े ही हर्ष के साथ आपको गुरु रविदास की इस जयंती पर बहुत बहुत बधाई। आज 645वां साल है गुरु रविदास के जन्म का। तेरह सौ छिहत्तर thirteen hundred seventy six A D इसी दिन माघी पूर्णिमा, आज पूर्णिमा भी है, पूर्णिमा के दिन उनका जन्म सिर गोवर्धनपुर काशी के पास हुआ था। साथियों, ये हमें गुरु रविदास की जयंती मनाना किस लिए आवश्यक है, एक बार फिर से वही जुमला मैं दोहराना चाहूँगा जो कि मान्यवर कांशीराम कहा करते थे, विचारों को अगर बार बार ना मांझा जाए तो विचार मर जाते हैं, जब विचार मरते हैं तो विचारक मर जाते हैं, जब विचारक मरते हैं तो समाज का इतिहास मर जाता है, और जब समाज का इतिहास मरता है तो समाज का मनोबल भी टूट जाता है। और इसलिए उस मनोबल को बनाए रखने के लिए हमें गुरु रविदास की उस वाणी को, उनके द्वारा दिए गए ज्ञान को एक बार पुनः स्मरण करना बहुत आवश्यक है। ऐसा चाहूँ राज में जहाँ मिले सबन को अन्न, छोट बड़े सब सम बसे रैदास रहे प्रसन्न। ये संत शिरोमणि गुरु रविदास की वाणी है जो उनके मन में समानता लिए हुए है और समाज में समान समाज में समानता के समाज में उसकी कल्पना को दर्शाता है। ऐसा राज जहाँ छोटे बड़े सब एक साथ बने और सबको खाने के लिए मिले। शायद इसीलिए उन्होंने एक कल्पना की थी बेगमपुरा की। साथियों, ये बहुत जरूरी है, ये बड़ी ऐतिहासिक कल्पना है, क्योंकि हम राज राम राम राज की कल्पना तो जरूर करते हैं और बताते हैं कि गांधी जी ने राम राज की कल्पना की थी, लेकिन हम ये नहीं बताते कि गुरु रविदास ने बेगमपुरा की भी कल्पना की थी। मार्क्सवादी क्लासलेस सोसाइटी, वर्ग विहीन समाज की कल्पना मानते हैं, बताते हैं, लेकिन कोई ये नहीं बताता कि गुरु रविदास जिनको निर्गुण शाखा का, जो कि किसी विश्वविद्यालय में नहीं गए थे, लेकिन उनकी एक संकल्पना हम कह सकते हैं कि हमारे जैसे या हमारे समाज के अनपढ़ लोग जिनको अस्पृश्य कहा करके बहिष्कृत किया गया, उस समाज के लोगों की भी एक सामाजिक संकल्पना है। ये ऐतिहासिक है और इसे हमें समझना चाहिए और इसलिए हमें इस बेगमपुरा की संकल्पना जहाँ पर गुरु रविदास बता रहे थे, ऐसा चाहूँ राज में जहाँ मिले सबन को अन्न, छोट बड़े सब सब बसे रैदास रहे प्रसन्न, इसको याद करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात जो हमें याद करनी बहुत ज़रूरी है और वो रविदास महाराज की वाणी जो कि जब गुरु ग्रंथ साहिब लिखा जा रहा था या संकलित किया जा रहा था तो 40 पद उसके अंदर क्यों रखे? इसका मतलब कहीं ना कहीं गुरु रविदास की वाणी में इतनी दम थी कि गुरु नानक के चाहने वालों ने उनकी उस बात को याद किया कि नहीं, इससे सामाजिक परिवर्तन हो सकता है। तो साथियों, हमें इसलिए ये बात भक्ति की नहीं लगती। उत्तर प्रदेश से आने वाले लोग इसको भक्ति नहीं, इसको मुक्ति का मार्ग, जैसे बाबा साहब समानता की बात कर रहे थे, जैसे बुद्धा समानता की बात कर रहे थे, वैसे अगर हम एक संकल्पना देखें, कहीं ना कहीं बाबा साहब उसी बात को रविदास, गुरु रविदास महाराज की बात को आगे बढ़ा रहे थे समानता। दूसरी तरफ़ जो हमें बात समझनी चाहिए वो ये है कि भारतीय समाज में दो फिलॉसफी, दो दर्शन काम करते थे। एक जो कि जिसको वेदों में विश्वास था, जिनको वेदों में विश्वास था, पुनर्जन्म में विश्वास था, भाग्य और भगवान में विश्वास था। लेकिन दूसरी तरफ़ जो कि वेदों को नहीं मानने वाले थे, जिनमें पुनर्जन्म में विश्वास नहीं था, उस बात की, यानी कि बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स, मानने वाले और नहीं मानने वाले। आ, वो मैं शब्द आ, जो है भूल रहा हूँ, लेकिन इसको हम कह सकते हैं बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स। दूसरी तरफ़ ये बात एकदम प्रमाणित हो रही है कि वो बिलीवर नहीं थे, वेदों में विश्वास नहीं करते थे, और इसीलिए उन्होंने कहा चारहु वेद खंडौती करो, जन रैदास करूँ डडौती। तो आप समझ सकते हैं कि वेदों के खंडन की बात भी कहीं ना कहीं वहाँ पर लागू होती है। इसके बाद तीसरी जो बहुत बड़ी बात समझ में आती है और उसको मुक्ति का साधन, भारतवर्ष की उन्नति का साधन, यानी कि जाति का विनाश। और उसके लिए गुरु रविदास जी ने कहा, जात जात में जात है, तिन केलन के पात, रैदास न मानुख बन सके जब तक जात न जात। यानी कि जब तक जात नहीं जाएगी तब तक मानुष यानी मानुख मानव मानव नहीं बनेगा। और मानव को बनाने के लिए मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ा आ, उन्होंने हमको दर्शन दिया, फिलॉसफी दी, जिस पे हम चल सकें। जात जात में जात है, तिन केलन के पात, रैदास न मानुख बन सके जब तक जात न जात। गुरु रविदास यही नहीं रुके और उन्होंने बाकायदा यहाँ तक कि जो कि एक समय कहा जा रहा था कि नहीं, पूजहूँ विप्र सकल गुणहीना, न पूजहूँ शूद्र गुण ज्ञान प्रवीणा, कहीं ना कहीं एक तरह से बात हो रही थी कि नहीं रविदास ब्राह्मण मत पूजिए, जो होवे गुण ज्ञान प्रवीण, जो होवे गुण ज्ञानहीन। रविदास ब्राह्मण मत पूजिए, जो होवे गुण ज्ञानहीन, पूजिए चरण चंडाल के, जो होवे गुण ज्ञान प्रवीण। तो यहाँ तक जन्मना की बात नहीं है। यहाँ पर कर्म, अगर आपके कर्म अच्छे हैं तो आप ऊँचे पद पर जा सकते हैं। और इसीलिए रविदास महाराज कर कह सकते थे, रविदास जन्म के कारण होवत ना कोऊ नीच। जन्म के कारण कोई नीच नहीं होता, मानुख को नीच कर डारे है ओछे काम की की। तो एक बार पुनः उन्होंने जन्मना नहीं बल्कि कर्म के अंदर विश्वास की बात, मुक्ति का मार्ग बताते हुए गुरु रविदास ने हमको बताया। और उन्होंने कहा कि नहीं, दिखावे की कोई आवश्यकता नहीं है। ये बार-बार लोग बताते थे कि नहीं, आप गंगा स्नान कर लीजिए, आपके पाप हट जाएँगे। तो इस पर बड़ी सीधाई से गुरु रविदास महाराज ने कहा, मन चंगा तो कठौती में गंगा। कठौती आप जानते एक बर्तन होता है जिसमें जो है लकड़ी का बर्तन होता है, जिसके अंदर पानी रख करके जब जूता वगैरह गांठने का काम होता है तो उसमें पानी रखा है, उसको कठौती कहा जाता है। तो उसके अंदर बाकायदा जो है रविदास महाराज ने कहा कि इसके अंदर भी गंगा आ सकती है, तो इसलिए आप मन को चंगा रखिए।
इतना ही नहीं, उन्होंने भाईचारे की भी बात कही और भाईचारे को दिखाते हुए उन्होंने कहा, कह रविदास खलास चमारा, जो हम सहरी सो मीत हमारा। हमारे साथ रहने वाला ही हमारा मीत होगा। तो साथियों, आप देखिए कि एक तरफ़ समानता, एक तरफ़ भाईचारा और दूसरी तरफ़ जात का विखंडन, ये जो फिलॉसफी है गुरु महाराज की, ये जो दर्शन है गुरु महाराज का, इसमें कहीं भी आपको भक्ति नहीं, बल्कि मानव की मुक्ति दिखाई देती है। और इसलिए हमको गुरु रविदास महाराज की वाणी को मुक्ति का मार्ग मानना चाहिए, मुक्ति का साधन मानना चाहिए और बार बार हमको याद करना चाहिए। जय भीम, जय भारत।